Hello friends, welcome back to electrical fever, एक ऐसा बुखार जो आपको कभी नहीं होने देगा बीमार। तो आज हम एक बहुत ही बेसिक सा टॉपिक आपके आगे प्रेजेंट करने वाला हूं। तो आज हम देखेंगे ओपन circuits के बारे में, इनको शॉर्ट circuits के साथ कंपेयर करेंगे, पूरी थ्योरी नेटवर्क बना के फॉर्मूलाज के साथ में आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। इस टॉपिक को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि Like, Share और Subscribe करना ना भूलें और Bell आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि सारी नोटिफिकेशंस आपके पास टाइम टू टाइम आती रहे। तो अब जल्दी से lecture को शुरू करते हैं। तो चलिए जल्दी से हम lecture को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं what is an open circuit. Open circuit का मतलब क्या है? ओपन जैसा कि समझ आ रहा है हमें, खुला हुआ सिचुएशन। अगर आप इस डायग्राम में देखें तो यहाँ पे हम देखें तो ये वाले दोनों टर्मिनल्स हमारे ओपन है। ओपन मतलब कोई इनके बीच में कनेक्शन नहीं है, जो कनेक्शन था वो हमारा टूट चुका है। ओके, तो ये वाली चीजें हमारी ओपन सर्किट कंसीडर हो रही है कि ये हमारा जो यहाँ पे कनेक्शन था वो वाला पूरा कनेक्शन इन दोनों टर्मिनल्स के बीच का टूट चुका है। ठीक है, तो अब सर्किट हमारा खुल चुका है, तो मतलब सोर्स, मतलब जो हमारा जो सोर्स है this one, यहां से जो करंट आना था आई, वो अब नहीं आ पाएगा क्योंकि हमारा सर्किट तो हो चुका है ओपन। सर्किट ओपन ही हो चुका है तो करंट हमारे सर्किट में से फ्लो नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो हमारा ओपन सर्किट उसे कहा जाता है जिसमें से हमारा करंट फ्लो नहीं हो सकता, मतलब करंट जीरो होता है क्योंकि हमारे टर्मिनल्स ओपन हो चुके हैं। ठीक है, टर्मिनल्स डिस्कनेक्ट हो चुके हैं। ठीक, तो अब करंट फ्लो कराने की हमारी यही एक कंडीशन होती है कि हमारा सर्किट क्लोज होना चाहिए। तो करंट फ्लो कराने के लिए हमें चाहिए, ये हमारा एक सर्किट लगा लीजिए, V हमारी वोल्टेज, ये R resistance, ये सर्किट पूरा सर्किट कंप्लीट है। अब इसमें I current flow हो सकता है इस डायरेक्शन में, यहां से जाएगा, यहां से जाएगा, यहां से जाएगा और यहां पे आ जाएगा हमारा वापस। तो ये क्लोज सर्किट हो गया। क्लोज सर्किट में हमारा करंट फ्लो हो सकता है, बट किसी तरीके से अगर इस वायर में हमारा कोई ब्रेकेज आ गया, वायर हमारी टूट गई, वायर टूट गई तो करंट को कंप्लीट होने के लिए कोई पाथ नहीं मिलेगा, इसलिए हमारा करंट हो जाएगा जीरो if wire breaks. अगर कहीं किसी तरीके से वायर टूट गई, कोई चूहा कुतर गया वायर को, तो हमारा सर्किट ब्रेक हो जाएगा, ओपन हो जाएगा, करंट फ्लो होना बंद हो जाएगा। ठीक है, ये तो हुई वन कंडीशन। अगर अब हम इसमें देखते हैं हमारी दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है, हमारे ओपन सर्किट होने में दूसरी क्या सिचुएशन आ सकती है। ठीक, तो अब दूसरी सिचुएशन समझने के लिए हम नेटवर्क को दोबारा ड्रॉ करते हैं, बट इसमें अब थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करते हैं। यहां पे हम अटैच करते हैं एक फ्यूज, then हम करते हैं अटैच रेजिस्टर R V I, ये हमारा हो गया फ्यूज, ठीक है। अब फ्यूज हम लगाते हैं सिक्योरिटी पर्पस के लिए कि बाय चांस हमारा करंट ज्यादा आ जाए तो सर्किट हमारा खुल जाए। तो वही बाय चांस वाली सिचुएशन क्रिएट हो चुकी है, करंट हमारा ज्यादा आ चुका है नॉमिनल सिचुएशन से। सपोज इस फ्यूज की रेटिंग है 5 एम्पियर, 5 एम्पियर फ्यूज की रेटिंग है। अब हमारा करंट आ गया 8 एम्पियर्स का, तो फ्यूज हो जाएगा ब्रेक। फ्यूज ब्रेक होते ही सर्किट हमारा हो जाएगा ओपन और करंट सर्किट में से फ्लो हो जाएगा बंद। ये हो गया second example of open circuit. तीसरा क्या हो सकता है कि वायर भी नहीं टूटी, फ्यूज भी नहीं टूटी, हमारा रेजिस्टर ब्रेकडाउन हो गया। रेजिस्टर ब्रेकडाउन हो गया तो भी ओपन सर्किट हो जाएगा, टर्मिनल्स ओपन हो जाएंगे और हमारा करंट फ्लो हो जाएगा बंद। अब प्रैक्टिकली जब इसी चीज को हम रेगुलर अपनी लाइफ में कहाँ फॉलो करते हैं, आप टीवी का प्लग अनप्लग कर देते हैं, सॉकेट में से निकाल देते हैं, वो एक ओपन सर्किट की सिचुएशन है, क्योंकि टीवी के पास हमने सॉकेट में से प्लग निकाल दिया, टर्मिनल्स डिस्कनेक्ट कर दिए, तो उसके पास करंट फ्लो होने का कोई रास्ता नहीं है, इसलिए टीवी बंद हो जा रहा है, कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा, इसलिए, ठीक है। तो दो चीजें हैं हमारे पास यहाँ पे समझने वाली, एक तो कि हमारे टर्मिनल्स ओपन हो जाते हैं, करंट जीरो हो जाते हैं, ठीक है, करंट जीरो हो जाता है। तो अब हमें पता है कि V equal to, ऊपर समझे आप यहाँ पे कि V equal to IR होता है। अगर इस सिचुएशन को, इस इक्वेशन को मैं लिखूं, सॉरी, अगर मैं R को लिखूं तो यहां से मैं लिख सकता हूं कि R equal to V by I and I equal to 0, therefore R tending to infinity. Infinite circuit, infinite resistance हो चुका है हमारे ओपन सर्किट का, इसलिए हमारा करंट फ्लो नहीं सकता। इसको हम दूसरी एक्सप्लेनेशन कह सकते हैं ओपन सर्किट में करंट ना फ्लो होने की, ठीक है। अब Power का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, V multiply by I, I अब हमारा जीरो है, देयरफॉर Power भी हो जाएगी V into 0 equal to 0। तो ओपन सर्किट में हमारी कोई Power डिसिपेट नहीं हो पा रही है क्योंकि करंट फ्लो नहीं हो पा रहा है, ठीक है। और किसी भी वैल्यू के लिए वोल्टेज की कोई भी वैल्यू रख लीजिए आप इस वाली इक्वेशन में, V को कुछ भी रखिए, एनीथिंग, आप V को रखिए एनीथिंग, I की वैल्यू हमेशा जीरो है, therefore R tending to infinity आपका हमेशा होएगा ही होएगा। तो ये है ओपन सर्किट। अब इसको हम कंपेयर करेंगे शॉर्ट सर्किट के साथ, ठीक है। जैसा कि हमारा ओपन सर्किट में क्या हो रहा था कि टर्मिनल्स हमारे हो रहे थे ओपन, अब शॉर्ट सर्किट में क्या है कि टर्मिनल्स हो गए हैं हमारे शॉर्ट, मतलब कि जो हमारा रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस वाला पाथ होके खत्म, हमारा एक शॉर्ट सर्किट पाथ बन चुका है जिसके अंदर कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है। अब हमें करंट की एक हमारे क्वालिटी होती है कि वो मिनिमम रेजिस्टेंस वाला पाथ ढूंढती है। मिनिमम रेजिस्टेंस मतलब शॉर्ट सर्किट, शॉर्ट सर्किट में हमारा रेजिस्टेंस हो जाएगा जीरो, तो सारा करंट इसी के तरफ से फ्लो होने लगेगा, ठीक है। रेजिस्टेंस हो जाएगा जीरो, प्रैक्टिकली जीरो नहीं होएगा, कुछ मिनिमम अमाउंट ऑफ रेजिस्टेंस होएगा।
तो I हो जाएगा हमारा इक्वल टू ह्यूज अमाउंट, क्योंकि रेजिस्टेंस हो जाएगा बहुत ही कम, क्योंकि V equal to IR होता है हमारा। इस इक्वेशन से देखूं तो I equal to V by R। Ideally short circuit में हम कह रहे हैं कि R equal to 0, therefore I equal to V by 0, ठीक है, और वेरी स्मॉल क्वांटिटी और very small, therefore I tends to infinity, मतलब बहुत ही हैवी करंट फ्लो होना शुरू हो जाता है जब हमारा शॉर्ट सर्किट का सिचुएशन आता है। अब शॉर्ट सर्किट का सिचुएशन कैसे हो सकता है? सपोज आपके सर्किट में दो वायर जा रही हैं, एक यहाँ पे एक यहाँ पे। किसी तरह से इस वायर की आपकी इंसुलेशन उतर गई है, यहाँ से पतली हो चुकी है वायर, और यहाँ से सिमिलरली ये पतली हो चुकी है। अब किसी तरह से कोई मतलब चूहा वगैरह आ गया इस सर्किट के अंदर, तो अगर उसने ये दोनों वायर टच करवा दी तो ये हो गया शॉर्ट सर्किट क्रिएट। पूरा जो इधर लोड था हमारा उसको मिल गया एक बाईपास वाला वे, और पूरा करंट यहां से निकलने लग जाएगा और इस सर्किट में बहुत huge amount of current flow होना शुरू हो जाएगा, जिसके कारण हमारे सर्किट एलिमेंट्स डैमेज हो सकते हैं, आग लग सकती है, बहुत ही बड़ा नुकसान हो सकता है। ठीक है, अब अगर हम थ्योरी के माध्यम से समझें तो थ्योरी वाली लाइन में आपको पढ़ के दिखा देता हूं और उसके बाद हम सीधा इसमें डायरेक्ट समरी या इसके समरी वाले पॉइंट्स लिख लेंगे शॉर्ट सर्किट और ओपन सर्किट के, और उसके बाद इस टॉपिक को खत्म करेंगे। ठीक, तो थ्योरी में पहला पॉइंट है कि ओपन सर्किट में करंट हमारा जीरो होता है, बट शॉर्ट सर्किट में बहुत ज्यादा हाई होता है। रेजिस्टेंस ओपन सर्किट में इनफाइनाइट मैं आपको दिखा चुका हूं। शॉर्ट सर्किट में हमारा रेजिस्टेंस आइडली जीरो, प्रैक्टिकली बहुत छोटी अमाउंट। और वोल्टेज, हाँ, अगर मैं केवीएल अप्लाई करूं इस सर्किट में, plus minus A terminal B terminal, यहां से मैं चलूं VA और इसको मैं मान लेता हूं plus minus V minus V equal to VB, VA minus VB equal to V, VAB equal to VE। मतलब कि ओपन टर्मिनल्स में जब ओपन सर्किट होता है तो हमारे टर्मिनल्स के ऊपर वोल्टेज हमारी सोर्स वोल्टेज के बराबर हो जाती है। ठीक है, शॉर्ट सर्किट में क्या होएगा, शॉर्ट सर्किट में वोल्टेज हमारी टर्मिनल्स पे हमारी जो वोल्टेज है that will become zero. Zero हो जाएगी तो power equal to V into I, I जितना भी बड़ा हो यहाँ पे power dissipate again is zero. ठीक है, वोल्टेज हमारी शॉर्ट सर्किट पे जीरो हो जाती है क्योंकि रेजिस्टेंस जीरो हो चुका है हमारा, तो रेजिस्टेंस जीरो हो चुका है and V equal to IR होता है। ठीक है, V equal to IR होता है तो R zero है तो हमारा V भी जीरो है, V zero है तो Power जीरो है। तो कॉमन क्या हुआ, दोनों में Power डिसिपेशन is zero. ठीक है, यहाँ पे अगर लिखें हम, यहाँ पे लिखते हैं ओपन, यहाँ पे लिखते हैं हम शॉर्ट। ठीक है, Power इसमें भी जीरो, Power यहाँ पे भी जीरो। ठीक है, यहाँ पे V equal to V source यहाँ पे सॉरी C, यहाँ पे v equal to 0, यहाँ पे I equal to 0, यहाँ पे I tending to infinity, R equal to 0, but यहाँ पे R tending to infinity। ये मैंने दोनों लाइंस में इस चैप्टर की पूरी समरी लिख दी है, ठीक है। यहाँ पे हम अपना टॉपिक खत्म करते हैं। I hope you guys like the lecture. Thank you, stay tuned with me. मैं आपको मिलूंगा अगले हफ्ते। मैं आपका होस्ट और दोस्त हर्षल जिंदल आपके साथ बना रहूंगा, नए नए टॉपिक्स लेके आता रहूंगा। Like, Share और Subscribe करना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको lecture कैसे लग रहे हैं, कोई कमी लग रही है वो भी जरूर बताएं, कोई आप टॉपिक पढ़ना चाहते हैं वो भी आप हमें जरूर बताएं। मैं आपको मिलूंगा अगले संडे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।